अच्छा नहीं लगा था शुरुआत में लगा कि ने फर्वर्ड हैं तो हमको लगा कि चलिए देख लेते वाट राइक कर लेते हैं पैसा प्याइड हो गिया है फिर मांगा पैसा पहले बुला जी एस्टी के नाम पे मांगा साथ सो सततर रुप्ये फिर उस्टी एम वाइस आ सब को चाहता है कि पैसा देख करके थोड़ा सा वाच्टेप बरहाया जाए कमेंट और मेंशन करके इतना गाली दीजिए इन लोगों को अगर यह अभी तक तो रिप्लाइन आया है कुछ पैसा दीजिए हजार पर दीजिए आपका जो चैनल है मोनिटाइज करवा देंगे इसी चैनल है कि एक के साथ हुआ सोचिये कई के साथ हुआ होगा वह जवाब कैसे दे रहा होगा नहीं दे पाता होगा फिर मैंने उसे उल्टा सिधा भी तक बोले नहीं बखी उल्टा सिधा आप बोल देंगे हेलो गाइस जैसा कि आप देख रहे हैं गुड्डू जी कोईशन टॉक्स और आप लोग मुझे तो जानते ही होंगे मेरा नाम गुड्डू कुमार है और जैसे कि मेरे बगल में जो सक्स बैठे हैं वो उनके नाम का कोई महताज नहीं है नाम के उनके बारे में आप खुद से लोग मनीश कहते हैं मनीशर मनीशर और मैं एक प्राइविट टीचर हूं आप लोग को कुछ बचे लोग को पता ही होंगे मेरा फतेपूर परखंड के कठियों गाउं में एक कोचिंग संस्थान चलता है जो कि बहुत ही बच्चे की संख्या अत्यधिक जादा है क्योंकि कि मैं खुद से नहीं बच्चों का प्यार है कि इतना विश्वास दिला करके आज मेरे पास बहुत सारे बच्चे पढ़ने के लिए आते हैं बहुत सारे गार्जियन का विश्वास है मुझे पर ट्रस्ट है तो अपने बच्चे लोग को भेजती हैं तो हमको बहुत जता बच्चे लोग को साथ हम कुछ इस तरह से अच्छी तरह से मिले भी करते हैं कैसी तरह से आपको बच्चे को पढ़ाना है यह आरे दिआओ के मैं में अचे आंग से पास ही किए है तो फो भी आय बहुत अच्छा लगा थोड़ा सा बात किजियेकि पुछ पुछने के लिए आए हैं तो मैं आप्लोग को जरूर बताएंगे आप लोग थोड़ा सा इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप लोग भी थोड़ा सा जरूर इस वीडियो को देख करके कुछ समझें सिखें सिखने के लिए जरूर तो कुछ मिल सकता है बिल्कुल यहां पे आप लोग को गलत रास्ते की मुम्ताज नहीं देखा सकते मैं जो भी बताऊंगा आप लोग को रियल फैक्ट ही बता सकते हैं तो चलिए लोग क्या बात्चित है जैसा कि मेरा यह बीडियो बनाने का मकसद है कि देखिए ओफलाइन में इनका चलता है संस्था कोचिंग है जिसका कोचिंग का नाम है रवी मैथोमेटिक क्लासिस यह ओफलाइन में जैसा कि आप लोग ने पीछले बीडियो में ही देखा होगा हम बोले थे के ऑफ लाइन में को कोई टकर नहीं दे सकता धा fan इस ऐरिया में इस परखंड में इनका ऑफ लाइन संस्ता जो आरे मसीर रभी मैंतंवांतिक क्लासिस कि नाम से चलता है इनका उफ्राइन संस्ता में बहुत ही दबदबा है इनका कोई टकर ही ने दे सकता है अगर आप यहां से पढ़ते हैं तो आपको 450 पलस लाने से नहीं रोख सकता है लेकिन एक बात यह वीडियो बनाने का मकसद भी है कि इनका एक यूडूब चैनल है इनका एक यूडूब च चाओदा सो पलस स्क्राइबर है अभी मनी सर का इनको देखिए तैसे डी मुनिटीवेट कब हो जाते हैं सर जैसे इनके पास है ना कि जब लाइब आते हैं तो बच्चे नहीं जुड़ते हैं और इनका चैनल बनाए हुए लगता है लगभक एक साल हो गया एक साल में अभी वीडियो बनाने का एक मकसद था कि आज सर के साथ फ्रॉड हुआ है बताएं सर क्या फ्रॉड हो गया बहुत फ्रॉड हो गया कार्ण यह है कि मैंने अदखिए सब को चाहता है कि पैसा देकर के थुरा सा वाच्टेम बढ़ाया जाए तो मैंने भी उसी तरह से थुरा सा आपका जो चैनल है मोनिटाइज करवा देंगे तो इस ही चलते मैं भी मैं भी हजार फ्रॉड देने में पिछे नहीं हटें कि बोले चलो वाच्टेम मिल जाएगा तो वाच्टेम तो जरूरी है और पूरा हो जाएगा तो मैं और भी कंफिडेंस के साथ और भी मोटीवेट मेरा अंदर में रहेगा और भी अच्छे तरह से बच्चे लोग को पढ़ाएंगे तो पैसा एक बार हजारी पहले लिया बार बर काता और भेजो और भेजो फिर मैंने उसे उल्टा सिधा भी तक बोले नहीं बखी उल्टा सिधा अब बोल देंगी तो मैं इस चीज से अब पाती हैं तो लगा कि चलिए देख लेते बाट्राय कर लेते क्या पता है तैसे देखिए और जोबी फ्रॉब्ड होगा उसको थाम चोड़ेंगे नेन तैसे देखिए आप लोग को आ पर दिख रहा होगा तैसे देख लिए लिखा हुआ है मगह मैत्यमैटिक क्लासेस आरेम लेकिन हमको कब विश्वास हुआ एक देखिएगा यहां पर स्केनर पर देख रहा होगा स्कीन पर आपको स्टी एम भॉइस आर्टिस्ट जिनका इंस्टागराम पर 1.7 मिलियन फ्लोवर्स है तो सर भी सोचे बिलीब कि उस पर कि नहीं गलत तो नहीं हो सकता है जब स्टी एम भॉइस आर्टिस्ट का 1.7 मिलियन फ्लोवर्स है तो किसी को गलत उदेश तो नहीं दे सकता है कि हाँ भाई कि तुम्हें एक हजा डालो तुमको वाइट एम मिलेगा मोनिटाइज हो जाएगा गलत उदेश नहीं दे सकता अगर गलत उदेश से दे रहा होगा अगर कि आप लोग सरको जान रहा है तो इसको रिप्लाइ ज्यरूर किजिए का monitor किजिए एसा क्यों करता है पबलीक के साथ समझ रहे हैं कि आ आज मानku के साथ होगा सोच्य कई के साथ होगा जवाब कैसे दे होगा नहीं देपाता होगा एक स्क्रीन पर नंबर भी आपको दिख रहा होगा 931 832 9474 इसी नंबर पर WhatsApp किया गया आप देखिए जितना जितना बार एमाउंट मतलब पे किये ने सार अस्क्रीन पर आपको फुलोवर्स है इनको भी कमेंट और मेंशन करके इतना गाली दीजिए इन लोगों को जैसे अगर यह अभी तक तो रिप्लाइन आया है हलाके पैसा पेड हो गिया है फिर मांगा पैसा पहले बुला जी एश्टी के नाम पर मांगा 777 रुपिया फिर उसके बाद मांगा CGSP के एक नाम पर कि इसमें भी आपको लगेगा पांसो पच्पन रुपिया अब पता ने यह पे करते थे और कितना मांग था सर के साथ आज का दिन सरका बहुत ही खराब गया इसलिए क्यों गया कि आप ही लोग का तो एक रीजन है न नहीं देखो नया टीचर है उसका ज्यादा सस्क्राइबर है ज्यादा वाची एक बर छोटे संस्क्रिट और इंगलिस के टीचर हैं एक रवी मैथोमेट यानि रवी सर जो है वह थी मैथ पढ़ाते हैं और फिजिक्स पढ़ाते हैं एक बार इन लोगों का वीडियो देखेगा यह सबसे आप लोग भी लट रही हैं जितने भी यूटूबर्स या स्टुडेंट देख र नहीं सही हो सकता है अब सर आप पूली आपका क्या सजेशन इसमें मेरा सजेशन यह है कि कभी भी ऐसे चीजों में ना फसे हमको थोड़ा सा डौट लग रहा था फिर भी मैं एक नहीं होता है कि भाय चलो वाज तेम नहीं पूरा हो रहा तो चलो कम से कम हजारे पर हम हो रह नीचे से असमान तक पहुंचा सकती है तो मैं बच्चे लोग पर बहुत विश्वास है कि आज बच्चे एक अभी मुनिटाइज के लिए 4000 घंटे वाज टाइम के लिए मैं फरसंघर्श कर रहा हूं बच्चे लोग बहुत जल्द पूरा कर देंगे पूरा हो जाएंगे त कि आप लोग किस तरह से हां तक हम लोग को पहुंचाएं ठीक है जैसा कि अगर आप लोगों से अगर सर का मदद हो सके जो मगही मैथेमेटिक क्लासेस RMC है इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इनके वीडियो को एक बर जरूर देखे यह सर है जो वाज टाइम के चकर में आप लोग अगर इनको सपोर्ट करते तो सर है जो अपना पैसा इंवेश्ट नहीं करता है इन फ्रोडों के चकर में सर जो है नहीं पड़ते इसलिए आरग मदद हो सके नहीं तो इस नंबर पर जो आपको नंबर दिख रहा स्क्रीन पर इस पर मैसेज किजिए या कोमेंड क कि यह इसा क्यों किया इस टीएम वान पॉंट से वह सेवन मैंलियन फ्लोवर्स है इसको भी इतना मेंसे ना गाली दीजिए गा इसको तो अन फ्लोवर कर देना चाहिए कैसे इतना पब्लीक यानि समझ रहे हैं इतना पब्लीक के साथ फ्रोड़ ने कर रहा है इस टीएम आटिस जो इंस्टाग्राम से चलाता है साच मारिएगा और सर के चाहने वाले जितने भी हैं वो सर को सपोर्ट कीजिएगा और इनके चैनल को दुलार प्यार दीजिएगा इसी के साथ जहिन दोस्तों अगले वीडियो में मिलते हैं